इहां हर्यानवी टांसर सिंगर सपना चौधरी की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही है सपना चौधरी पर हो सकती है कानूनी कारवाही असल में साल 2018 का एक इवेंट था जिसे और्गिनाइज करवाया गया और सपना चौधरी के नाम पर टिकेट बेची गई सपना चौधरी को उस इवेंट में पहुचना था लेकिन डांसर उस इवेंट में नहीं पहुची उस इवेंट में पब्लिक भारी मात्रा में मौजूद थी और इवेंट की टिकेट 300 रुपे थी पब्लिक ने टिकेट खरीदी लेकिन सपना नहीं आई जिसके बाद वहाँ पर हंगामा हो गया फिर सपना चौधरी पर F.I.R. दर्ज करवाई गई इस F.I.R. में और्गिनाईजर्स का नाम भी शामिल था वहीं अब इसी केस को लेकर खबर है कि सपना चौधरी को कोट में पेश होना होगा तीन साल पुराना ये मामला सपना चौधरी को एक बार फिर से मुसीबत में डाल सकता है